मातर 24 घंटे में लीवर को पूरी त्रह से साब करी और सरीर की हर बीमारी से बची नमस्कार दोस्तों दोस्तों लीवर हमारे सरीर में सबसे बड़ी गरंथियों में से एक है और सरीर में 500 से भी अधिक काम हमारा लीवर करता है भोजन पचाने से लेकर सरीर में उर्जा देने तक साथ ही साथ सरीर में हर त्रह की बीमारी से लड़ने में हमारा लीवर मुखे भूमी का निभाता है। और यही कान है कि लीवर में हलकी सी भी खराबी आने पर हमें बहुत अधिक जानलेवा बीमारियों का सिकार होना पड़ता है। दोस्तो इसके साथ साथ हमारे सरीर में बहुत त्रह के बदलाव भी आते हैं। दोस्तो यदि आपके मुह से दुरगंद आती हैं तब आपको अपने लीवर की सफाई जरूर करनी चाहिए और इस नुस्के को जरूर अजमाना चाहिए। दोस्तो यदि आपके पेसाब का रंग बदल गया है, तब भी आपको अपने लीवर के सफाई करनी चाहिए, क्योंकि ये लीवर में गडबडी का संकेत है, दोस्तो यदि आपके चेहरे और आँखों कर पीला हो गया है, या आपको जोंडिस की बीमारी हो गई है, तब भी आपको समझ जाना चाहिए, कि ये लीवर की बीमारी के संकेत हैं, और आपको अपने लीवर को साब करने की जरूरत है, तब आपको इस नुस्खे को अजमाना चाहिए, दोस्तो यदि आप अपने सरीर में बहुत अधी कमजोरी महसूस करते हैं, अच्छा खाते पीते भी है पर आपके सरीर में नहीं लगता, और आपको पूरा दिन आलस आया रहता है, तब भी आपको इस नुस्खे को इस वीडियो को देखने की जरूरत है, वो भी सुरू से लेकर आखिरता, और दोस्तो ये सभी कान, ये सभी लक्षन होते हैं लीवर की बीमारी के, कि आपके ली लीवर से जुड़ी किसी भी वीमारी को हमें बिल्कुल भी नजरंदाज नहीं करना चाहिए, यदि हम अपने लीवर को सवस्त बनाना चाहते हैं, यदि आप अपने लीवर को सवस्त रखना चाहते हैं, और अपने सरीर को भी बहुत त्रह की वीमारियों से बचाना चाहते तब आपको एक दिन तो अपने लीवर के लिए निकालना ही चाहिए, ताकि आप इस नुस्खे को बनाएं, इसका प्रयोग करें और अपने लीवर को सवस्थ बना दें, और यदि आप एक दिन भी अपने सवास्थे के लिए, अपनी हेल्थ के लिए और अपने लीवर के नहीं चाहिए तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा चमतकारिक नुस्खा एक ऐसी ड्रिंक को बनाने के विधी के बारे में बताएंगे जो आपके लिवर को मातर 24 घंटे में ही साप करतेगी और आपको बहुत त्रहें की बेमारियों से बचातेगी त जो चलिए दोस्तो जानते हैं कि इस ड्रिंक को बनाना कैसे हैं दोस्तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए जो सबसे पहली सामगरी हैं वो है दोस्तो लोकी लिवर में आने वाली सूजन या लिवर के बढ़ने के आकार को कम करने के लिए लोकी बहुत अधिक फाइदेमन्द है साथ ही साथ इसमें vitamin A, vitamin C, magnesium, calcium और fiber जैसे मिननल भी पाई जाते हैं जो liver को सही तरीके से काम करने में मदद करते हैं जिससे हमारा liver सही त्रहें से काम करता है और जो दूसरी इसमें मुखे समगरी हैं वो है दोस्तो हल्दी दोस्तो liver को detoxify करने के लिए हल्दी बहुत आदिक महत्यपूं भूमिका निभादि हैं क्योंकि हल्दी में ऐसी एंटिबियोटिक प्रोपर्टी पाई जाती है जो लिवर को साफ रखने में बहुत आदिक मदद करती है और हमारे लिवर से जुड़ी बीमारियों को भी समापत करती है तीसरी जो इसमें मुख्य समग रही है वो है दोस्तो धनिया दोस्तो धनिया हमारी पाचन क्रिया में बहुत अधिक फाइदा करता है जिससे कि यह हमारे भोजन को बहुत जल्दी पचाता है और हमारे लिवर पर बहुत कम बोज परता है यही कान है कि भोजन में हमें धनिया और पुदीने जैसे चीज़ों को पियोग जरूर करना चाहिए। तो चले दोस्तों जानते हैं कि इस ड्रिंग को आपने बनाना कैसे है। दोस्तों सबसे पहले आपने लोकी लेनी हैं और लोकी को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लेना है। और अब इसको चक कर देख लेना है कि कहीं लोकी कड़वी तो नहीं। और यदि लोकी कड़वी हैं तब आपने इस लोकी का जोस नहीं निकालना है। क्योंकि कभी भी कड़वी लोकी को ना तो खाना चाहिए और ना ही उसका जोस निकालकर पीना चाहिए। अगर ये लोग की सही है, तब आप इसको छील लें, और छील कर इसको टुकडू में काटकर blender में डाल दी, जैसे कि ये हमने डाल दी है, अब आप धनिया लें, और धनिये को भी अच्छी त्रह से धोकर साफ कर लें, और थोड़ा सा धनिया बी से काटकर या तोड़कर इस blender मे डाल दी, और अब इसमें आप आदा गिलास पानी डाल दी, अब आप इसको blend करके इसका juice निकाल लें, जैसे कि ये हमने इसको blender में blend कर लिया है, और ये इसका juice ready है, अब आपने इसको च्छान लेना है, जैसे कि ये हम च्छान रहे हैं, च्छानते च्छानते आपने इसमें एक नीम्बू का रस डालना है, जैसे कि ये हम इसमें नीम्बू का रस डाल रहे हैं, आपने भी ऐसे ही डालना है, और उसके बाद इसको छान लेना है, छानने के बाद जो ये ड्रिंक बची, इसको आपने एक गिलास में डाल देना है, और एक गिलास में डालने के बाद, आपने सुबह खाली बेट करना है आप इसमें स्वाद के लिए काले नमक का प्रयोग भी कर सकते हैं ताकि इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाए ये फाइदा तो करेगी ही साथ में इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाए और दोस्तों लिवर को डिटोक्सिफाई करने के लिए नीमो भी बहुत अधिक फाइदेबन है इसलिए हमने इसमें नीमो का प्रयोग भी किया है आपको दोस्तों फास्ट फूड और तली हुई चीजों कभी सेवन बिलकुल बंद करना होगा इस जूस को पीने के साथ-साथ यदि आप अपने लिवर को सवस्त बनाना चाहते है अब दोस्तों इसके साथ अपने एक ड्रिंक का सेवन और करना है उसको भी आपने बनाना है और दोस्तों वो ड्रिंक है मुनक्कों की आपने मुनक्का लेनी है अब उसमें एक मुठी मुनक्का लेकर उनको अच्छी त्रहें से धोकर साप कर लेना है और उनको इस पानी में डाल देना है और दोस्तों आपने इसको आदी घंटे तक उबालना है लगातार आदे घंटे तक उबालने के बाद आप इसको थोड़ी दे ठंडा होने के लिए रख दे और फिर दस मिंट तक उबाले और दो बार उबालने के बाद आप इसको बना कर ऐसे ही रख दे और तीन से चार घंटे जब ये रखे रहेंगे उसके बाद आपने इसको चानना है और इसका सेवन करना है अब जानते हैं इसका सेवन आपने किस समय करना है दोस्तों जो पहले लोकी वाला जूस था उसका अपने सेवन सुबह खाली बेट करना है और इसका सेवन आपने नास्ता करने के एक घंटे के बाद करना है और दिन में इस मुनक्के वाले काड़े का सेवन आपने दो से तीन बार करना है दिन में जब भी आप इसको पीए तब आपने एक घंटे तक कुछ भी और खाना या पीना नहीं है दोस्तो इस ड्रिंग को लेने से आपके लिवर से जोड़ी सारी बीमारियां धीरे धीरे खतम होना सुरू हो जाएंगे और दोस्तो आपका लिवर बिलकुल सही तरीके से काम करेगा जैसे कि एक नए लड़के का 18 साल के लड़के का करता है और दोस्तो ना सिर्फ आपका लिवर सही तरीके से काम करेगा बलकि आपके चहरे पर भी गलो हा जाएगा और दोस्तो इस ड्रिंक का असर आपको सिरफ मातर 24 घंटे के अंदर ही दिखना सुरू हो जाएगा लेकिन आपने इन दोनों ड्रिंक का सेवन लगातार एक हफते तक करना है और दोस्तो यदि आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका लिवर बिलकुल सही हो जाएगा और आप इसके लावा बहुत त्रह की बीमारियों से बच जाएगे आपके पूरे सरीर का खून सुध हो जाएगा और आपके सरीर में खून की कमी नहीं होगी और दोस्तो यह है तो भली बाती जानते हैं कि यदि हमारा खून सुध होगा तो हम डेड़ सो से अधिक बीमारियों से बच जाएगे क्योंकि इस खून की एसुधी के कान ही हमारे सरीर में डेड़ सो से अधिक रोग लग लग जाते हैं जिनमें कोलस्टोल, हार्ड अटेक, अलर्जी, आदी मुखे बीमारिया है तो दोस्तो आप भी इस ड्रिंक का सेवन करें और अपने लीवर को बिलकुल सवस्त बना दें जिससे कि आप हर त्रहें की बीमारी से बच रहें और दोस्तो ये दोनों ड्रिंक मिलकर ना सिर्फ आपके लीवर को सही करेंगी बलकि आपके सरीर में रोग प्रतरोतक्षमता को भी बढ़ाएंगी जिससे कि कोई भी मारी और कोई भी वाइरस आपके आसपास नहीं आएगा तो दोस्तो आप भी आज ही इस ड्रिंक का सेवन करें और अपने लीवर को बिलकुल सवस्त बना दें तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवादोस्तो